तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel focuspoint में। ये जो नोटिफिकेशन आप देख रहे हैं ये है भाई जो भी pharmacy फील्ड के बच्चे हैं उनको इंतजार रहता है इस नोटिफिकेशन का। हाँ जी भाई, drug inspector की vacancy निकल चुकी है Himachal Pradesh public service commission की तरफ से। छः तारीख का ये नोटिस है, यानी कि छः मार्च 2021 का। फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट यहाँ पे बता रखी है दो अप्रैल, और फीस भरने की भी लास्ट डेट है दो अप्रैल। तो दो अप्रैल तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो आज इसी vacancy के बारे में या इसी पोस्ट के बारे में हम बात करने वाले हैं, तो video में एंड तक जुड़े रहें और मेरी बातों को सारी ध्यान से सुनना। नोटिफिकेशन मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऐड कर दूंगा, वहां से आप download कर सकते हो। ये official notification है, जैसा कि आप देख पा रहे हो स्क्रीन पर, Himachal Pradesh public service commission द्वारा ये जारी किया गया है दो हज़ार इक्कीस की एग्जामिनेशन को लेके। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बता दूं पोस्ट की डिटेल आप सभी लोगों को। जो डिपार्टमेंट रहने वाला है यहाँ पे हेल्थ सेफ्टी एंड रेगुलेशन का है। पोस्ट यहाँ पे drug inspector के नाम से निकली है। नौ vacancy हैं टोटल। कैटेगरी वाइज अगर डिवाइड करें तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी को छः सीट्स जाती हैं और एक्स सर्विसमैन जो कि हिमाचल प्रदेश का उसे एक सीट जाती है, एसटी हिमाचल प्रदेश के एसटी को एक सीट जाती है और हिमाचल प्रदेश का ही ओबीसी बच्चा हो उसको भी एक सीट जाती है। पे स्केल यहाँ पे बताया जा रहा है दस तीन सौ से लेके चौंतीस आठ सौ प्लस ग्रेड पे भी रहने वाला भाई बयालीस सौ का। काफ़ी अच्छी ग्रेड पे है यहाँ पर। पैंतालीस ईयर एज लिमिट बता रखी है, उससे ऊपर नहीं होना चाहिए और नीचे नीचे ही चलेगा। यहाँ पर एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा कैटेगरी वाइज। official notification में आप एक बार ध्यान से पढ़ लेना। एज लिमिट के बाद मैं आपको बता दूं एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है यहाँ पे। देखो भाई, बैचलर्स डिग्री इन pharmacy और उसके बाद और भी दे रखी हैं, इन सब में से कोई भी चलेगा। और यहाँ पे एक बड़ा सा और करके और दे रखा है बैचलर डिग्री इन साइंस और graduate in medicine of an university recognise for this purpose by appointing authority and had at least one year post graduate training in laboratory under ये गवर्नमेंट एनालिस्ट, केमिकल एग्जामिनर और the head of institution specially approved for the purpose of appointing authority. तो यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन तो मांगी है बैचलर डिग्री इन pharmacy और साथ में एक्सपीरियंस वगैरह और भी चीज़ें मांगी हुई हैं। इसको डीप में आप लोग नोटिफिकेशन में पढ़ लेना। जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं drug inspector की उनको पता है क्या क्या रिक्वायरमेंट होती हैं और यहाँ पे एकदम अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर रखा है कि क्या क्या रिक्वायरमेंट मांगी है। आप लोग एक बार नोटिफिकेशन में ध्यान से पढ़ के फिर ही फॉर्म अप्लाई करना। उसके बाद मैं आपको बता दूं यहाँ पे डिजायरेबल क्वालिफिकेशन भी दे रखी है, knowledge of customs, manner and dialects of Himachal Pradesh and suitability of appointment in the peculiar condition prevailing in the Pradesh. फिर उसके बाद मैं बात कर लूँ यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे इसी official notification में एक साइट का लिंक मिल जाएगा, ये H P P S C dot H P dot G O V dot in slash H P P P S C. इस लिंक के थ्रू आपको जाना है और वहीं पर एप्लीकेशन आपको सबमिट करनी है। और कहीं से आप करोगे ऑफलाइन या किसी और लिंक के थ्रू करोगे तो भाई रिजेक्ट हो जाएगी, नहीं मानी जाएगी आपकी एप्लीकेशन। आपको सारे डॉक्यूमेंट फिलअप वगैरह करके सारी डिटेल्स आपको इस साइट पर मिल जाएगी, आप इस साइट के द्वारा जाके चेक कर सकते हैं। अब मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पे फीस की। फीस कितनी होने वाली है? सबसे पहले नंबर पे यहाँ पे बताया गया जनरल कैटेगरी या फिर economic weaker section including general physically disabled, orthopaedically disabled, deaf, dumb, hearing impaired, इन सब के लिए तो चार सौ रुपये फीस बताई गई है। फिर उसके बाद S C, S T, O B C, B P L और E W S of Himachal Pradesh including S C, S T, O B C ex serviceman of Himachal Pradesh relieve from defence, तो इन सब की फीस यहाँ पे सौ रुपये बताई गई है। फीमेल कैंडिडेट और एक्स सर्विसमैन जो हिमाचल प्रदेश की हैं उनके लिए कोई फीस नहीं है, वो फ्री में इसको अप्लाई कर सकती हैं। अब रही बात यहाँ पे एग्जाम के स्टेजेस की, दो स्टेज में एग्जाम होगा। पहले स्टेज में आपका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, दूसरे स्टेज में आपका पर्सनैलिटी टेस्ट होगा। पेमेंट मोड आपका ऑनलाइन थ्रू ही होगा, जैसा कि यहाँ पे दे रखा है ऑनलाइन बाय डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड या internet banking through e payment gateway. उसके बाद मैं आपको बता दूं सिलेबस क्या रहने वाला है। सबसे मेन चीज़ यहाँ पर अस्सी क्वेश्चंस एमसीक्यू पूछे जाएंगे तुम्हारी असेंशियल क्वालिफिकेशन, मान लो मतलब बी pharmacy मिनिमम मांगा है तो बी pharmacy के लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पूछे जाएंगे हिमाचल प्रदेश से और दस क्वेश्चन जनरल नॉलेज पूछे जाएंगे नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स मतलब करंट अफेयर्स। पूरे एग्जाम का ड्यूरेशन दो आवर रहने वाला है। यहाँ पर अस्सी क्वेश्चन आपकी फील्ड से यानी कि बी pharmacy लेवल के, दस क्वेश्चन जनरल नॉलेज हिमाचल प्रदेश के और दस क्वेश्चन नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स के। तो मेरे ख्याल से जो भी जरूरी बातें थी मैंने फटाफट से आपको बता दी हैं। इस video की मदद से आपको पता चल गया होगा कि क्या क्या ज़रूरी बातें हैं फॉर्म भरने से पहले। अगर अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो नीचे नोटिफिकेशन download कर सकते हैं आप डिस्क्रिप्शन सेक्शन में से, और फिर भी कोई कंफ्यूजन बच जाती है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। आज की video में इतना ही काफ़ी, धन्यवाद। मिलता हूं आप सभी से नेक्स्ट इसी प्रकार की कोई नई इंफॉर्मेटिव video में। धन्यवाद।